सब्सक्राइब करें ABP गंगा 13 से 18 अगस्त जाने के इन 6 दिनों में लोग का राजभवन का दीदार कर पाएंगे राजभवन को देख सकेंगे शाम को और 15 अगस्त इंता दिवस के दिन भी शाम को 6 से 9 वजे तक राजभवन खुला रहेगा जो लोग भी उतरप्रदेश का राजभवन देखने के इक्छा रखते हैं ये 6 दिनों के लिए बहुत नहीं हो नर्देश कवरनर आनंदी बेन पटेल की जानिब से आम लोगों के लिए खुला रहेगा राजभवन शाम को 5 से 9 और 15 अगस्त को शाम को 6 से 9 के पीछ में हमारे सर्योगी विरेश पांडिय हमारे साथ फोल लाइन पर है विरेश शा संभौता ये पहली बार होगा ये पहली बार होगा और आनंदी बेन पटेल जब से उस्तरप्रवेश की राजभवन को खोलने की तथा उन्होंने आते ही शुरू कर दी थी और आम जन को जब रविवार हो या तुमसरे तिन हो या इसको ली शात्रों के लिए उन्होंने राजभवन की दरवाजे को खोल रखा है एक लोगों में उच्छुकता एक कौतुहल का विशह रहता है कि राजभवन जो च्यार्जिवारी के अंदर है इतना बड़ा है आख जी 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 आपने बदाया विरेश्ट के आने के बास से लगातार वो नए प्रियोग कर रही है और उन्हीं प्रियोगों में से एक ये महत्वपून प्रियोग जिसका सीधा संबंद उत्तर प्रदेश के आम जन्माना से बहुत धन्यवादा आपका यह बड़ा फैसला गवर्नर आंदीवेंट पटेल का तेरस से ठारा अगस्त त्याने के इन छे दिनों में लोगा राजभवन का दीदार कर पाएंगे राजभवन को देख सकेंगे शाम को और पंदरा अगस्त तंता दिवस के दिन भी शाम को छे से नौ बजे तक राजभवन खुला रहेगा जो लोग भी उतरप्रदेश का राजभवन देखने की एक्छा रखते हैं ये छे दिरूं के लिए बहुत नहीं हो नर्देश गवरनर आनंदी बेन पतेल की जानिब से आम लोगों के लिए खुला रहेगा राजभवन शाम को पास से नौ और पंदरा अगस्त को शाम को छे से नौ के बीच में झाल